हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? और सबसे पहले तो मैं आप सभी लोगों को जन्माष्टमी की बहुत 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 शुभकामनाएँ देना चाहती हूँ। और आज जो मैं रेसिपी आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ ना, वो है लड्डू गोपाल जी की सबसे फेवरेट चीज़ और वो है मखाना पाग। तो चलिए फिर बनाते हैं इसको। मखाना पाग बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होंगे मखाने। तो यहाँ पे मैंने 80 ग्राम मखाने ले लिए हैं, जिसको कि हमें सूखा भून लेना है बिना किसी घी या तेल के। और इसको हमें बहुत ज़्यादा नहीं भून लेना है, बस इतना भूनना है कि ये जो है क्रंची हो जाए, बस तभी तक हमें इसको भून लेना है। तो जो मखाने हैं उनको हमने अच्छे से भून लिया है और वो बहुत क्रंची भी हो गए हैं। तो अब हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। जिस कढ़ाई में मैंने मखानों को फ्राई किया था, अब उसी में मैं डाल रही हूँ काजू। तो काजू यहाँ पे मैंने 20 से 25 ले लिए हैं, इनको भी हमें सूखा भून लेना है। काजू को भी हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, इसका हमें ज़्यादा गोल्डन ब्राउन कलर नहीं करना है, बस हल्के हल्के भून जाओ उतना काफ़ी है। तो अब ये भुन चुके हैं, तो गैस की फ्लेम में बंद करके इनको भी एक बर्तन में निकाल के ठंडा करने के लिए रख दूँगी। अब उसी सेम कढ़ाई में मैं ले रही हूँ नारियल का बूरा यानी कि dessicated coconut. तो यहाँ पे मैंने आधा कप dessicated coconut ले लिया है, इसको भी हमें सूखा भून लेना है। और ये जो नारियल का बूरा है इसको भी हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का हल्का फ्राई कर लेना है। आप मान लीजिए कि बस दो से तीन मिनट तक इसको फ्राई करना है, इसका हमें कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्का हल्का सा इसको भून लेना है। तो अभी दो से तीन मिनट के लिए मैंने इसको भून लिया है और ये भुन चुका है। तो अब मैं गैस की फ्लेम को बंद करके इसको भी एक बर्तन में निकाल लूँगी। अब जो मखाने हमने ठंडे होने के लिए रखे थे वो ठंडे हो गए हैं। तो अब मैं क्या कर रही हूँ कि उसको मिक्सी में डाल के मैं पीस के बिल्कुल पाउडर की फोम का बनाऊँगी। तो यहाँ पे मैं आधे आधे करके मखाने डाल रही हूँ क्योंकि एक साथ आ नहीं पाएंगे, तो पहले मैं आधा डालूंगी, उसके बाद आधा करके ये देखिए मैंने पीस लिया है और बहुत ही अच्छे से पीस गया है। देखिए बिल्कुल पाउडर की तरह बन गया है। तो अब मैं इस बाउल में इसको डाल देती हूँ। काजू को भी मैंने पीस लिया है और अब उसी बाउल में मैं ये काजू भी डाल दूँगी। जो नारियल का बूरा मैंने फ्राई किया था ना, उसको भी मैं इसके अंदर ही डालूंगी। और लास्ट में मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच इलायची, जिसको कि मैंने कूट लिया था। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम चलते हैं अपने अगले स्टेप की ओर। तो यहाँ पे मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ दूध। तो यहाँ पे मैंने आधा किलो full cream दूध ले लिया है और full cream दूध से क्या होगा कि दूध जो है वो जल्दी गाढ़ा हो जाएगा। और क्योंकि full cream दूध है तो जल्दी गाढ़ा हो जाएगा, तो इसको पकाने में भी हमें कम टाइम लगेगा। और मैंने यहाँ पे दूध लिया है कच्चा, आप चाहे तो उबला हुआ दूध का भी यूज़ कर सकते हैं।
तो देखिए दूध जो है वो हल्का हल्का गाढ़ा हो गया है पकते पकते और इसकी जो क्वांटिटी थी ना वो पहले से भी थोड़ी कम हो गई है। तो अब यहाँ पे मैं क्या करूँगी कि यहाँ पे मैं डाल रही हूँ चीनी। चीनी मैंने डाल दिया आधा कप। आधा कप यानी कि छः से सात चम्मच मैंने डाल दिया इसमें चीनी। आप चीनी अपने स्वाद के अनुसार डालिए। अब देखिए दूध जो है वो देख कर ही लग रहा है ना कि थोड़ा सा इसका कलर भी चेंज हो गया और थोड़ा सा ये थिक भी हो गया है। तो अब बस इस स्टेज में हमें क्या करना है कि जो हमने वो पाउडर बना के रखा था ना मिक्सचर, उसको हमें आधा आधा करके डाल देना। तो पहले आधा डाल के मैं इसको मिक्स कर लूँगी, उसके बाद आधा मिक्सचर इसमें डाल दूँगी बचा हुआ। गैस की फ्लेम को मैंने लो पर ही रखा हुआ है। अब देखिए जैसे जैसे ये पकता जा रहा है वैसे वैसे एक तरह की शेप लेता जा रही है ना, बाइंड होता जा रहा है। कढ़ाई को भी देखिए छोड़ने लग गया है। तो अब मैं क्या करूँगी, इसको मैं चेक कर लूँगी कि ये सेट करने के लिए बिल्कुल तैयार है कि नहीं। तो इस तरीके से हाथ में मैं एक छोटा सा पीस लेके इसको इस तरीके से बनाऊँगी और देखिए बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। तो बस ये रेडी है। गैस की फ्लेम बंद कर दिया और इस तरह की थाली लेके मैं उस पर जो है घी लगा रही हूँ अच्छे से ताकि ये चिपके ना। आप चाहे तो कोई भी बर्फ़ी की प्लेट ले सकते हैं इसको जमाने के लिए। उसके बाद जो इसका मिक्सचर था वो मैंने प्लेट में डाल के इसको देखिए इस तरीके से शेप दे दिया है स्पून या स्पैचुला की मदद से। और अब कुछ dry fruits थे जैसे पिस्ता बादाम, वो मैंने कट करके रखे थे इसके ऊपर गार्निशिंग के लिए। आप अपनी पसंद के कोई भी dry fruits इसमें डाल सकते हैं। और अब इस चम्मच की मदद से मैं इसको प्रेस कर रही हूँ ताकि अच्छे से सेट हो जाए इसके अंदर। अब मैं इसको रख दूँगी फ्रिज में लगभग एक से दो घंटे के लिए ताकि अच्छे से सेट हो जाए। दो घंटे हो गए हैं और ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो गई है। देखिए अब मैं इसको काट के दिखाती हूँ। आपको इसको जैसे मर्ज़ी शेप में काटना हो आप काट लीजिए। और ये देखिए एक पीस मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। उसका टेक्सचर देखिए बिल्कुल ऐसा है जैसे हम दुकानों से ख़रीदते हैं बर्फ़ी, बिल्कुल वैसा ही। तो लीजिए बनके तैयार है हमारे लड्डू गोपाल जी की सबसे फेवरेट बर्फ़ी मखाना पाग, मखाना बर्फ़ी। तो इस जन्माष्टमी इसको बना के भोग लगाइए भगवान जी को। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि मेरी नई नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहे।